दोस्तो नमस्कार मैं हूँ कैलास सिंग और आप देख रहे हैं केस्वेड दोस्तो आज की ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जिनका सिबिल स्कोर तीन सो चार सो पांसो के आसपास है कितनी कोशिस करने के बावजूद उनका सिबिल स्कोर नहीं बढ़ रहा है और इसके कंडिसन में दोस्तो अपने सिबिल स्कोर को कैसे इंप्रूव करते हैं एक डिड़ महिने के अंदर आपका जो सिबिल स्कोर कैसे इंप्रूव हो जाएगा उसके बारे मैं आज मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो देखो सबसे पहले अगर आपका सिबिल स्कोर तीन सो च जोड़त है वो कभी भी आप पूरी नहीं कर पाएंगे अपने pen card पर तो ऐसे में दोस्तों जिन लोगों का civil score खराब हो जाता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि lifetime उनका जो civil score खराब रहने वाला है आपको आपने civil score को improve करने की ज़रुरत है अब improve कैसे करेंगे improve करने के लिए दोस्तों आपको दो तरीके मिलते है पहلا तरीका होता है secure loan यानि कि आप किसी भी बैंक से secure loan ले सकते हैं अब secure loan कैसे मिलेगा? तो वहीं किसी भी बैंके में जा सकते हैं, आपके पास gold है उसको गिरी भी रख सकते हैं, आपके पास कोई property है उसको गिरी भी भी रख सकते हैं, उसके ऊपर जो हैं आफ लोन ले सकते हैं, ठीक है एक तो तरीका ये हो गया, पर जब हमारे पास कुछ गि उनकी सेलली होती है, ऐसी कंडिशन में उन लोगों को pre-approved credit card offer किया जाता है बैंकों के तरफ से, क्योंकि उनकी सेलली यतनी है, ऐसे में उनको एक रपे भी देने की जोड़त नहीं है, और lifetime उनको free credit card मिल जाता है, पर वो भी तब मिलता है, जब आपका जो civil score है, वो 700 या 700 के आस-पास हो, तो वहाँ पर भी condition होती है, पर दूसरा तरीका होता है कि अगर आपका civil score 300 है, 400 है, 500 है, या आपका civil score 0 है, आप अपने civil score को improve करना चाते हैं, आप अपने civil score को ठीक है, पहली बार बनाना चाते हैं, तो ऐसे लोगों का civil score है, वो कैसे बनता है, वो बनता है credit card से आपको सिर्फ पर सिर्फ एक सिक्योर क्रेडिट कार्ड बनवाना पड़ेगा अब सिक्योर क्रेडिट कार्ड क्या होता है अन्सिक्योर क्या होता है तो जो कि मैंने पहले बताया कि जो कि आपको ऐसे ही ओफर हो जाता है lifetime free किसी भी बैंक के तरब से credit card वो unsecure होता है और एक वो credit card होता है जहाँ पर आपका ना तो silver score देखा जाता है ना यह आपकी income देखी जाती है कुछ नहीं देखा जाता आपको minimum 5,000 रुपे की FD करने होती है और यह जो आप FD करते हैं यह आपकी FD बैंकी में होती है और इसके साथ साथ जो आपकी FD होती है वो भी RBI दुआरा secure होती है 5,000 रुपे तक ठीक है तो यहाँ पर आप minimum 5,000 रुपे की FD करके credit card बनवा सकते है और जो भी आपका credit card बनेगा उस credit card पर आप अपने जो limit होगी है आपकी मालो 5,000, 10,000, 20,000, 25,000 रुपे जितने जादे की FD करेंगे उतने जादे की आपको limit मिलेगी मतलब आपके credit card पर आपको 80 से लेकर 90% तक credit limit मिल जाती है अब FD करने से जो अगर हमें credit card मिल रहा है तो उसका और क्या फायदा है और ये फायदा है कि अगर आप मालो minimum 5,000 की FD करते हो उस पर भी आपको 7% साल का ब्याज मिलेगा मतलब देखो अगर आप saving account में 5,000 पर डाल कर रखोगे 3-3% का ब्याज मिलेगा वो भी कई बाद नहीं मिलता है पर अगर FD करते होगे तो आपकी FD पर ठीक है उस पैसे पर आपको 7% का ब्याज मिलेगा और इसके 7-7 आप उस पैसे के बराबर लगबग 90% के आसपास credit card से उस पैसे को निकाल सकते है जो भी आप credit card से shopping करेंगे ठीक है उस पैसे को आप 50 दिन तक बिना भी आज के यूज कर सकते है यानि कि आपको 50 दिन के अंदर उसकी repayment करनी है इस credit card को बनवानी के लिए document क्या देने है एक तो आपकी age 18 पलस होनी चाहिए 18 पलस आपकी age होनी चाहिए आपके अवास original आधार card, original pen card होना चाहिए बस इतने से document और आपके पास एक mobile phone होना चाहिए इसके अलावा आपको कुछ देने के जोड़त नहीं है अब आपने से बहुत से लोग जो सोच रहे होंगे कि यार credit card पे हम जो shopping करेंगे पचाश दिन के अंदर अगर हम उसकी repayment नहीं कर पाते हैं तो भई खर्चा क्या निकल कर आएगा तो देखो अगर आप पचाश दिन के अंदर ठीक है payment नहीं कर पाते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपके जो खर्चा है जो penalty है वो नया बनवाना है तो भई इसको civil score को कैसे बनवाएंगे तो देखो वीडियो की description comments box में आपको एक लिंक मिलेगा जैसे यहाँ पर link पर click करेंगे आप सीधे पहुंच जाएंगे play store पर दोस्तो play store पर पहुंचने के बाद आपके सामने यह वाला app आएगा जिसका नाम rupee card build civil score already यहाँ पर mention है कि आपका जो civil score बिल्ड हो जाएगा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी इस app जो rating है वो 5 में से 4.3 है और 5000 से ज़्याद लोगों ने इसको जो है review किया है इसके साथ साथ यहाँ पर आपको देखने को बनवा लेते हैं तो यहाँ पर आपको जो civil score है वो कितना भी घटी है क्यों आपको जो civil score वो improve होगा 750 तक ठीक है get start up पर click करेंगे get start up पर click करने के बाद आपके सामने interface आएगा अब यहाँ पर आपको अपना mobile number डालना है जैसी आप यहाँ पर अपना mobile number डालेंगे यहाँ पर आप टिक लगाएंगे get OTP पर click करेंगे आपके mobile number पर एक OTP आएगा OTP यहाँ पर automatic फैच हो जाएगा यहाँ पर आप डाल सकते हैं OTP डालने के बाद confirm पर click करेंगे उसके बाद आपके सामने यवाल interface आएगा अब यहाँ पर आपको enter mpin यहाँ पर आपको चार अंकों का password बनाना है सबसे पहले उपर आप चार अंकों का कोई भी एक security password डालेंगे उसके बाद नीचे password डालेंगे उसके बाद आप confirm पर click करेंगे और इस password को कहीं पर link कर रख लेंगे क्योंकि यह जो password है जब भी आप इस app को open करेंगे तब आपको दोस्तों open करते समय यह password आपको जो है डालना होता है उसके बाद आपके सामने यवाल interface आएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि इस credit card को वनवाने के बाद आपको साल का 7% तक आपकी FD पर भ्याज मिलेगा no joining fees है easy cash withdrawal है और 45 दिन का आपको credit period मिलता है 45 दिन का मिलता है उसके बाद continue to plan selection पर click करेंगे आपको यहाँ पर permission देखने को मिलेगी permission को allow करेंगे फिर allow करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी कि आप कितने रुपे की FD करना चाहते हैं देखो आप कम से कम 5,000 रुपे select कर सकते हैं 10,000 कर सकते हैं 15,000 रुपे select कर सकते हैं उसी हिसाब से आप जितना आगे पीछे करोगे तो अपने हिसाब से कर सकते हैं यहाँ पर मैंने 5,000 रुपे select कर लिए हैं मैं यहाँ पर 5,000 रुपे की FD करूँगा नीचे देखने को मिलेगी deposit amount 5,000 रुपे है टर्मन कंडिशन इस पर टिक लगाएंगे यहाँ पर देखने को मिलेगा चूज 5,000 रुपे fix deposit पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी दोस्तों तीन चार जगा टर्मन कंडिशन यहाँ पर agree to continue पर क्लिक करेंगे उसके बाद उसको आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा enter your pen card आपका जो भी pen card है उसको number डालेंगे उसके बाद pen card पर जो date of birth है वो डालेंगे अपनी mother का नाम डालेंगे और अपना email address डालेंगे यहाँ पर सारी details जो है विल्कुल आपको सही देनी है उसके बाद choose your marital status आप single है या married है यहाँ पर आप जो है select करेंगे और उसके बाद confirm पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके Gmail ID पर एक OTP आएगा OTP यहाँ पर डालेंगे and confirm पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको terminal condition देखने को मिलेगी और यहाँ पर आपको agree and continue का एक option देखने को मिलेगा इस पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको देखने को मिलेगा enter your आधार number आपका जो भी आधार number है अपना आधार number डालेंगे नीचे check box पर tick लगाएंगे and verify पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके आधार कार्ड से register जो भी mobile number है उसके बाद यहाँ पर डालेंगे confirm otp पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों confirm your kyc detail आपको देखने को मिलेगी आपके आधार कार्ड पर जो भी आपका address है वो सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा date of birth, address वकर आजाएगा उसके बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा send my physical card to the above address भी आपको यहाँ पर credit card मिलेगा उस card को इस वाले address पर मंगाना जाते हैं तो confirm पर क्लिक करेंगे और अगर आप किसी नए address पर इस card को मंगाना चाहते हैं तो add a new delivery address पर क्लिक करके आप दूसरा address यहाँ पर select कर सकते हैं continue पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपना यहाँ पर address डालेंगे and confirm पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा city of birth किस सहर में पैदा हुए हैं उसको select करेंगे education qualification आप कितने बड़े लिखे हैं यहाँ पर आप select करेंगे financial detail यहाँ पर आप डालेंगे आप salary है यहाँ पर डालेंगे आप किसी company में जो करते हैं private है, government है यहाँ पर select करेंगे अगर आप self-employee यहाँ पर डालेंगे उसके बाद आपको देखने को मिलेगी nominal detail में आप जिसको भी nominal बनाना चाहते हैं उसको नाम डालेंगे उसका date of birth किया है वो डालेंगे तो यह सारी के सारी जो field है उसको आप भर देंगे आपको दिहार में रखना है कि आपका जो नोमनी है उसकी जो यह जो शार साल सी जादे नहीं होनी चाहिए continue पर किलिक करेंगे उसके बाद आपके सामने यह वाल इंटरफेस आएगा confirm your fixed deposit 5000 रुपे की fixed deposit कर रहे है 12 सी देखने को मिलेगा deposit amount 5000 रुपे है maturity amount 5000 रुपे है maturity date आपकी जो FD है वो mature कब होगी तो आपको date देखने को मिलेगी currently payment fit से देखने को मिलेगी confirm 5000 की fixed deposit पर किलिक करेंगे आपके सामने fit से यहाँ पर termine condition के option आते हैं अब आपको यहाँ पर verify the bank account one to your pay आप जिस bank खाते से इस FD को ठीक है इस FD को करना चाहते हैं उसकी detail डालेंगे account number डालेंगे फिर account number डालेंगे उसके बाद IFSC code डालेंगे verify पर किलिक करेंगे उसके बाद आप देखेंगे दोस्तो bank account successfully link and verify हमारा जो bank का लिंक हो चुका है और verify भी हो चुका है अब उसके बाद दोस्तों हमारे सामने यवाल इंटरफेस आएगा यहाँ पर हमारा जो bank का लिंक हो चुका है bank की पूरी data देखने को मिल जाएगी अब यहाँ पर हमें 5000 रुपे की FD करनी है उसके बाद deposit amount पर किलिक करेंगे आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों इस तरीके सा आप जो है अपनी 5000 रुपे के FD कर देखेंगे FD हमारी successful हो चुकी है दूबार यहाँ पर देखने को मिलेगा अब है we are ready to your KYC हमारी KYC यह दोस्तों वीडियो KYC वो होनी है start video KYC पर किलिक करेंगे उससे पहले मैं आपको धिहान दिला दूँ start KYC complete करने से पहले आपके पास एक तो दोस्तों आपका pen होना चाहिए उसके बाद pen card की original copy होनी चाहिए original pen card आपके पास होना चाहिए एक pen होना चाहिए और इसके साथ-साथ आपके पास एक paper होना चाहिए paper कैसा तो उस तो paper ऐसा होना चाहिए blank ठीक है क्योंकि इस blank paper आपको एक signature करना है क्योंकि वो जो signature करोगे आप वो आपके FD पर जो है signature होंगे क्योंकि वो FD जो 5000 रुपर आपकी हो रही है वो भी सिक्योर है तो यहाँ पर आपको इडिल देनी होगी उसके बाद Start KYC पर क्लिक करेंगे और Start KYC पर क्लिक करने के बाद अब आपकी रिजिस्टर जीमेल आईडी पर आपको एक लिंक मिलेगा लिक पर क्लिक करके आप जो है अपनी वीडियो KYC को कंप्लेट कर सकते हैं और आपको जो है सुबा नोवे से लेकर साम 6 बजे के बीच ही KYC करनी होगी उसके बाद दोस्तों जो है बैंक की छुटी रहती है और आपको जो लिंक मिलेगा वो आपके जीमेल आईडी पर मिलेगा KYC कंप्लेट होने के बाद आपको इस तरीकी का महिए देखने को मिलेगा दबैंक की रिव्यू योर KYC वीडियो KYC हमारी KYC है बैंक उसको रिव्यू कर रहा है अगर आपको 24 गंटे के अंदर ठीक है आपकी जो प्रोफाइल है उसमें किसी परकार की कोई दिक्कत प्रसान नहीं होती है तो chat with us पर क्लिक करके आप बैंक से डायर चैट कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों आपका जो यहाँ पर magnet credit card का जो एप है उस एप में जायेंगे तो आपको आपका credit card कर देखने को मिल जायेगा ठीक है और आपको यहाँ पर digital रूप में देखने को मिलेगा आप जो भी service लेना चाते हैं आपकी limit कितनी है वो यहाँ पर देखने को मिलेगी online transaction बंद करना चाते हैं या own करना चाते हैं तो यहाँ पर देखने को मिलेगा ATM से पैसा निकालना चाते हैं own करेंगी वरना off कर सकते हैं और इसके साथ यह तो आपका digital जो है आपको credit card देखने को मिलेगा और आपके address पर एक physical card जो है उसको pay कर देते हैं तो आसा करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो वीडियो को like करें और चैनल को subscribe जरूर करें